तो बच्चों, इस वीडियो के अंदर हम करेंगे क्लास टेंथ के chapter number four quadratic equation की एक्सरसाइज 4.2 का क्वेश्चन नंबर वन। तो क्वेश्चन नंबर वन में हमें दिया है find the roots of the following quadratic equations by factorization. हमें रूट्स बताने हैं इनके कौन से मेथड से, फैक्टराइजेशन मेथड से। तो रूट्स का मतलब क्या है, x की हमें दो वैल्यूज निकालनी होंगी, क्योंकि यहाँ पर Quadratic इक्वेशन की डिग्री टू होती है, तो इसका मतलब यहाँ पर नंबर ऑफ रूट्स भी कितने निकल सकते हैं, दो। रूट्स मतलब दो सॉल्यूशन या फिर दो इसके जीरोस। तो उसके लिए आपको क्या करना होता है कि यहाँ पर जैसे एक्स स्क्वायर का जो कोएफिशिएंट है, कुछ नहीं है तो क्या मान लेते हैं हम वन। तो इस एक्स स्क्वायर के कोएफिशिएंट की मल्टीप्लाई किसमें करते हैं हम, कांस्टेंट टर्म में। तो वन की मल्टीप्लाई आप किसमें करोगे, टेन में। तो सबसे पहले हम क्या काम करते हैं, मैं यहाँ पर आपको समझाता हूं। हमें प्रोडक्ट करना है किस किस का, वन का और टेन का। तो वन और टेन का प्रोडक्ट करके क्या आ गया, टेन। उसके बाद टेन के आगे का साइन देखो, वो साइन क्या है, वो है सब्ट्रैक्शन, मतलब माइनस। माइनस करके आपको क्या लाना है, माइनस करके लानी है जो मिडिल वाली टर्म है, क्या, थ्री। तो आपको टेन के फैक्टर्स करने होंगे। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, इस थ्री की जगह पर तो ब्रैकेट लगा देते हैं ऐसे ही, इस एक्स को इधर लिख देते हैं और फिर minus ten equal to zero. अब टेन के फैक्टर्स देखो, तो टेन के क्या क्या फैक्टर्स होते हैं, टेन या तो वन के टेबल में आता है टेन बार, या फिर टेन किसके टेबल में आता है, या फिर आता है टेन टू के टेबल में फाइव बार। हमें माइनस करके थ्री लाना है। साइन की पहचान कहाँ से करोगे, जो भी कांस्टेंट है ना उसके आगे के साइन से। जैसे यहाँ पर क्या माइनस, तो अगर आप टेन में से वन को माइनस कर देते हो तो कितना आएगा, नाइन। इसका मतलब ये चीज तो गलत है। लेकिन अगर मैं फाइव में से टू को माइनस कर दूंगा तो क्या आ जाएगा, थ्री। ये वाली चीज सही है, क्योंकि मुझे क्या लाना था, मुझे माइनस करके थ्री लाना था। तो यहाँ पर हम क्या लिख देते हैं, फाइव माइनस टू। अब इसके आगे देखो, एक्स स्क्वायर को एज इट इज लिख लेंगे, माइनस फाइव, और ये एक्स इसका भी है और टू का भी है। माइनस जब अंदर जाता है तो दोनों के साइन चेंज कर देता है, फिर माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, और टू के साथ एक्स लग जाएगा तो टू एक्स, और फिर minus ten equal to zero. अब शुरुआत के दोनों में से और आखिर के दोनों में से कॉमन लेते हैं। तो शुरुआत के दोनों में क्या चीज कॉमन आ रही है, एक्स। जब एक्स स्क्वायर में से एक्स कॉमन ले लोगे तो एक्स बचेगा, फाइव एक्स के पास से एक्स कॉमन आ गया तो क्या बचा, माइनस फाइव। उसके बाद यहाँ पर टू और टेन दोनों ही टू के टेबल में आते हैं, तो दोनों में से क्या चीज कॉमन आ सकती है, टू। जब टू कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पर बचेगा एक्स। टू के टेबल में टेन कितने बार आता है, फाइव बार, और यहाँ पर माइनस है बीच में, क्योंकि बाहर तो हमने कोई साइन चेंज किया नहीं है, प्लस का प्लस ही है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर देखते हैं जब भी हम मिडिल टर्म स्प्लिट करते हैं तो ये वाले दोनों ब्रैकेट सेम आए या नहीं। जैसे यहाँ पर तो सेम आ रहे हैं, तो ये दोनों ब्रैकेट अगर सेम नहीं आए ना तो समझ लेना कि आपका जो मेथड है या जो आपने सॉल्यूशन किया है वो गलत है। ये हमेशा दोनों सेम आते हैं। अब x माइनस फाइव और x प्लस टू का प्रोडक्ट अगर जीरो है तो एक बार हम रखेंगे कि इसमें से या तो ये वाला जीरो होगा या फिर ये वाला, तो हम दोनों को ही जीरो के इक्वल रखेंगे। तो जब माइनस फाइव को इधर भेजोगे तो ये कैसा हो जाएगा, प्लस का फाइव, तो x की वैल्यू आ गई प्लस का फाइव। और जब हम x प्लस टू को जीरो के इक्वल रखेंगे तो x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, माइनस का टू। तो यहां पर आप लिख सकते हो कि therefore the roots of x square minus three x minus ten are कौन कौन से हैं? फाइव एंड माइनस टू ठीक है, ये दो रूट्स हैं मतलब ये दो ऐसी वैल्यूज़ हैं। अगर आप x की जगह पर पूरी इक्वेशन में क्या रख देते हो? फाइव तो ये पूरी की पूरी इक्वेशन किसके इक्वल आ जाएगी? ज़ीरो के इक्वल या फिर अगर आप x की जगह पर माइनस टू रख देते हो पूरे में तो भी ये पूरी की पूरी इक्वेशन क्या आ जाएगी? ज़ीरो। इसीलिए ये दोनों के दोनों इसके रूट्स भी कहला सकते हैं, जीरोस भी कहते हैं, या फिर सॉल्यूशन भी कह सकते हो। अब हम देखते हैं सेकंड वाला पार्ट। तो सेकंड वाले पार्ट के अंदर आपको क्या करना है? देखो, सबसे पहले यहाँ पर इस x के आगे कुछ नहीं है तो क्या मान लो, इसके मान, आगे मान लेते हैं वन। ठीक है? अब इस इक्वेशन को ऐसे लिख लेते हैं और ये जो वन है, इस वन की जगह पर लगा दोगे ब्रैकेट, ये x ऐसे आ गया और minus six equal to zero. अब यहाँ पर कांस्टेंट टर्म क्या है सिक्स और एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या है टू इन दोनों कर लो मल्टीप्लाई मतलब प्रोडक्ट तो हमें करना है प्रोडक्ट किस किस का? टू का और सिक्स का। तो टू और सिक्स की मल्टीप्लीकेशन करके क्या आ गया? ट्वेल्व उसके बाद देखो जो कांस्टेंट टर्म है वो क्या है? वो है हमारी सिक्स और उसका आएगा साइन क्या है? माइनस तो आपको माइनस करके लाना है ये वाली जो बीच वाली टर्म है, क्या? वन तो आप ट्वेल्व के फैक्टर करो। ट्वेल्व के क्या क्या फैक्टर होते हैं? या तो वन के टेबल में ट्वेल्व बार आता है। या फिर ट्वेल्व टू के टेबल में सिक्स बार आता है, या फिर ट्वेल्व फोर के टेबल में थ्री बार आता है, या थ्री के में फोर बार, एक ही बात है। इसमें से अगर आप इसको माइनस करते हो तो कितना आएगा? इलेवन। तो ये चीज़ तो नहीं होगी। सिक्स में से टू को अगर माइनस करेंगे तो क्या आएगा? फोर, ये भी नहीं होगा। लेकिन अगर मैं फोर में से थ्री को माइनस कर दूँगा तो वन आ जाएगा और मुझे वन ही लाना था। तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे? फोर माइनस थ्री। और मैंने आपको एग्जाम्पल्स में भी ये चीज़ बताई थी कि जब भी हमें वन लाना होता है तो हमारे पास जो भी नंबर्स होते हैं वो आगे पीछे के नंबर होते हैं कंजिक्यूटिव नंबर्स तो यहाँ पर फोर और थ्री लगातार नंबर ही होते हैं थ्री के बाद फोर आता है। अब इसको सॉल्व करते हैं आगे तो टू एक्स स्क्वायर यहाँ पर फोर और एक्स तो प्लस फोर एक्स फिर प्लस माइनस माइनस थ्री की मल्टीप्लाई एक्स में करेंगे थ्री एक्स फिर minus six equal to zero ठीक है? अब शुरुआत के दोनों में से क्या चीज़ कॉमन आ रही है? टू के टेबल में दोनों आते हैं तो टू और एक्स कॉमन आ रहा है। तो यहाँ पर टू तो बाहर आ गया एक्स स्क्वायर में से एक एक्स आ गया, एक एक्स बचा। टू के टेबल में फोर कितनी बार आता है? टू बार। ये एक्स जो है बाहर आ गया। थ्री और सिक्स दोनों ही किसके टेबल में आते हैं? थ्री के टेबल में। तो हम थ्री भी क्या ले लेते हैं? कॉमन। जब थ्री कॉमन ले लेंगे तो उसके बाद हम ये चीज़ देखेंगे कि ये दोनों माइनस के हैं, लेकिन हमें ब्रैकेट के अंदर कैसे नंबर चाहिए? प्लस के। तो इन दोनों को प्लस का बनाने के लिए इन दोनों का साइन ले लो बाहर, माइनस, कॉमन। क्योंकि माइनस जब कॉमन लेते हैं तो साइन चेंज हो जाते हैं। माइनस अंदर जाता है तो भी साइन चेंज होते हैं। जैसे यहाँ पर माइनस अंदर गया था तो इसको बना दिया था माइनस का, इसको बना दिया था प्लस का। तो यहाँ पर ये थ्री जो है, ये कॉमन जो हमने ले लिया तो यहाँ पर बचा एक्स। थ्री के टर्म में सिक्स कितने बार आता है? टू बार। माइनस कॉमन आ चुका है तो यहाँ पर ये भी प्लस का, ये भी प्लस का, इक्वल टू में ज़ीरो। मिडिल टर्म स्प्लिट में ये दोनों के दोनों बराबर होने चाहिए तो एक्स प्लस टू को एक बार लिखेंगे, कॉमन आ गया। जब ये कॉमन आ गया तो यहाँ से क्या बचा? टू एक्स। ये कॉमन आ गया तो यहाँ से क्या बचा? माइनस थ्री और इक्वल टू में ज़ीरो। अब एक बार इसको ज़ीरो के इक्वल रख लो, when x plus two equal to zero, तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी? माइनस का टू।
और उसके बाद जब हम टू एक्स माइनस थ्री को ज़ीरो के इक्वल रखेंगे तो ये माइनस का थ्री इधर आकर प्लस का थ्री और एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी? थ्री अपॉन टू। और लास्ट में आप क्या लिख सकते हो? Therefore the roots of two x square plus x minus six are minus two and three upon two. ठीक है? अब हम करते हैं इसका थर्ड वाला पार्ट। थर्ड वाला पार्ट देखो, चलो। तो थर्ड पार्ट हमें दिया है root two x square plus seven x plus five root two equal to zero. तो सबसे पहले तो आपको क्या काम करना है, ये जो मिडिल वाली टर्म है इसकी जगह पर ब्रैकेट लगा लो और इस पूरे को ऐसे के ऐसे ही कॉपी कर दो, बाकी का जो है। तो root two x square plus seven को एज it is लिख लिया, ये एक्स आ गया बाहर और प्लस फाइव रूट टू और इक्वल टू में जीरो। अब हमें क्या करना होता है, जो कॉन्स्टेंट है फाइव रूट टू उसकी मल्टीप्लाई करनी होती है एक्स स्क्वायर के कोएफिशिएंट में, वो क्या है रूट टू। तो रूट टू के प्रोडक्ट करेंगे हम किसमें, फाइव रूट टू में। ध्यान से देखो, अब हमें करना है प्रोडक्ट किसका, रूट टू का और फाइव रूट टू का। तो रूट टू की रूट टू में करके क्या आ जाता है टू, भाई रूट फोर आएगा, फोर किसका रूट होता है, टू का ही तो होता है, और ये वाला फाइव, तो फाइव टू जा कितना हो गया टेन। उसके बाद जो कांस्टेंट टर्म है उसके आगे का साइन देखो वो क्या है प्लस। हमें प्लस करके क्या लाना है, प्लस करके हमें लाना है सेवन। ठीक है, तो अब आपको टेन के ऐसे फैक्टर्स ढूंढने हैं जिनको प्लस करके क्या आ जाए सेवन। तो टेन के क्या फैक्टर्स होते हैं, या तो वन टेन जा होता है या फिर टू फाइव जा होता है। तो सेवन किससे ला सकते हैं, इन दोनों को प्लस करके तो क्या आएगा इलेवन, तो ये चीज तो गलत हो गई। लेकिन टू और फाइव को प्लस करके क्या आ जाता है सेवन, तो हम यही वाला लिखेंगे। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं टू प्लस फाइव, टू और फाइव को प्लस करेंगे तो सेवन, और टू फाइव जा कितना होगा टेन, जो कि इन दोनों का प्रोडक्ट करके भी आ रहा था। ठीक है, अब आगे देखो, उसके बाद क्या करना है आपको, यहाँ पर ये प्लस अंदर लेकर जाओगे तो ये हो जाएगा root two x square plus two की मल्टीप्लाई एक्स में करेंगे तो टू एक्स, फिर प्लस प्लस तो प्लस ही रहते हैं, फाइव की मल्टीप्लाई एक्स में करेंगे तो फाइव एक्स, और फिर प्लस फाइव रूट टू और इक्वल टू में जीरो। उसके बाद शुरुआत के दोनों में से एक तो एक्स कॉमन आ रहा है, उसके बाद एक रूट टू भी कॉमन आ जाएगा, क्योंकि टू के पास क्या होता है, देखो टू के पास होते हैं दो रूट टू, जैसे टू को हम क्या लिख सकते हैं root two multiply root two, जैसे यहाँ पर हमने क्या किया था रूट टू और रूट टू की मल्टीप्लाई करके ही तो टू बनाया था। तो जब आपने इस टू में से एक रूट टू बाहर ले लिया तो एक रूट टू तो बचेगा ना इसके पास, ये तो कॉमन आ गया एक, और एक एक्स कॉमन आ गया, तो यहाँ पर क्या बचा इसके पास एक्स, इसका रूट टू तो बाहर, इसका एक एक्स बाहर, एक एक्स बचा। इस टू में से रूट टू बाहर आ गया तो क्या बचेगा रूट टू, एक्स बाहर आ चुका है। यहाँ पर इन दोनों में से क्या चीज कॉमन आ रही है, दोनों में ही फाइव कॉमन आ रहा है। यहाँ पर क्या बचा एक्स और यहाँ पर क्या बचा रूट टू और इक्वल टू में जीरो। अब यहाँ पर हमको दिख भी रहा है कि ये दोनों के दोनों ब्रैकेट सेम है, सेम ही आने चाहिए मिडिल टर्म स्प्लिट में। तो हम लिख सकते हैं एक्स प्लस रूट टू को एक बार और बाकी का जो बचा root two x plus five equal to zero. पहले इसको जीरो के इक्वल रखते हैं तो when X plus root two equal to zero तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी? माइनस का रूट टू ठीक है? एक बार हम क्या करते हैं? दूसरे वाले को रखते हैं। दूसरा है हमारे पास root two x plus five equal to zero तो root two x equal to ये प्लस का फाइव इधर आकर माइनस का, और ये रूट टू एक्स के मल्टीप्लाई में है तो इधर आ जाएगा किसमें? डिवीज़न में। तो डिवाइड में आ गया रूट टू। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं therefore the roots of root two x square plus seven x plus five root two equal to zero are. क्या क्या आई हमारे पास एक्स की वैल्यू? एक आई है एक्स की वैल्यू माइनस का रूट टू और एक आई है एक्स की value minus five upon root two. तो इसको लिख दो माइनस का रूट टू और minus five upon root two. अब देखते हैं इसका फोर्थ वाला पार्ट। तो फोर्थ पार्ट हमें दिया है two x square minus x plus one upon eight. तो इसमें फ्रैक्शन में दे रखा है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इसको सिंपल वे में चेंज करो। ये जो इसका डिनोमिनेटर है, इसको खत्म करते हैं हम। तो उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर इसके नीचे मान लो वन, इसके नीचे भी क्या मान लो वन, इन तीनों का ले लो एलसीएम, या फिर इसे एट की मल्टीप्लाई इधर भी हो जाती है इधर भी, ऐसे भी कर सकते हैं हम। तो हम क्या करते हैं, इन तीनों का एलसीएम जब लेंगे तो क्या हो जाएगा एट। वन के टेबल में एट कितनी बार आता है, एट बार। एट की मल्टीप्लाई टू में कर लो तो एट टू जा कितना हो गया सिक्सटीन एक्स स्क्वायर। फिर उसके बाद वन के टेबल में एट कितनी बार आता है, एट बार। एट की मल्टीप्लाई एक्स में करेंगे तो एट एक्स। या फिर मैंने आपको डायरेक्ट बताया था एट टू जा कितना हो जाएगा सिक्सटीन, और एट की जब एक्स में करेंगे तो एट एक्स। आगे देखो एट के टेबल में एट कितनी बार आता है, वन बार। वन की मल्टीप्लाई वन में करेंगे तो वन ही आ जाएगा और इक्वल टू में जीरो। ये जो डिवाइड वाला है इसको इधर भेज दो मल्टीप्लाई में इसके, तो ये हो जाएगा sixteen x square minus eight x plus one equal to zero multiply eight. Zero की मल्टीप्लीकेशन किसी में भी करते हैं तो वो क्या हो जाता है, वो जीरो ही हो जाता है। तो अब ये सिंपल इक्वेशन बन गई इसके जैसी। तो यहाँ पर आपको क्या करना होता है, जो हमारे पास कांस्टेंट टर्म है और जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है, इन दोनों का करना होता है प्रोडक्ट, ठीक है। और ये जो बीच वाली टर्म है इसको हमें स्प्लिट करना होता है। तो इस एट की जगह पर हम खाली जगह छोड़ देते हैं, इस एक्स को ऐसे लिख लेंगे, plus one equal to zero. अब आगे ध्यान से समझो, तो हमें प्रोडक्ट करना है किसका, एक्स स्क्वायर के आगे कोफिशिएंट क्या है सिक्सटीन, तो हमें प्रोडक्ट करना है सिक्सटीन का वन में। कांस्टेंट टर्म क्या थी वन, तो सिक्सटीन आ गया। अब आपको क्या करना है, इस कांस्टेंट के आगे का साइन देखना है, वो क्या है प्लस, तो आपको प्लस करके नंबर क्या लाना है एट। इस एट के आगे का साइन मत देखने लग जाना, ये माइनस तो ऐसे लगाएँगे, ये जो मैं यहाँ पर साइन लिखता हूँ हमेशा कांस्टेंट के आगे का साइन देखना। अब आपको 16 के फैक्टर करने हैं ऐसे जिनकी मल्टीप्लाई करके तो 16 ही आए, लेकिन उनको प्लस करके 8 आ रहा हो। तो 16 के क्या क्या फैक्टर्स होते हैं, 16 या तो आता है वन के टेबल में 16 बार, या फिर 16 टू के टेबल में आता है एट बार, टू एट या सिक्सटीन, या फिर सिक्सटीन आता है फोर के टेबल में फोर बार, फोर फोर या सिक्सटीन। इन दोनों को प्लस करूँगा तो सेवनटीन आएगा, इन दोनों को प्लस करूँगा टेन आएगा, इन दोनों को प्लस करूँगा तो एट आएगा। और मुझे क्या चाहिए था? एट ही चाहिए। तो यहाँ पर क्या लिख देंगे हम? फोर प्लस फोर, ठीक है। अब आगे देखो, तो ये हो जाएगा sixteen x square minus four x, फिर प्लस माइनस माइनस होकर फोर एक्स, फिर प्लस वन और इक्वल टू में जीरो। शुरुआत के दोनों में से सिक्सटीन और फोर, फोर के टेबल में आते हैं तो फोर कॉमन और एक्स कॉमन, दोनों में एक्स भी तो है। फोर के टेबल में सिक्सटीन आता है फोर बार, एक्स स्क्वायर में से एक एक्स आ गया तो एक एक्स बचा, फोर एक्स पूरा बाहर आ गया तो क्या बचेगा इसकी जगह पर वन, ठीक है। इन दोनों में से कुछ कॉमन नहीं आ रहा तो क्या कॉमन ले लेंगे हम? वन कॉमन ले लेंगे। अब इसके बाद की बात जो है उसको ध्यान से समझ लेना, क्योंकि यहीं पर आप प्लस माइनस की गड़बड़ करते हो। यहाँ पर जो हमें नंबर दिया है वो नंबर क्या है? फोर एक्स माइनस वन, लेकिन यहाँ पर जिसमें से हम कॉमन ले रहे हैं वहां पर फोर एक्स माइनस का है और प्लस वन, यहाँ पर उल्टा है। तो आपको इन दोनों के साइन चेंज करने हैं, तो इन दोनों के जो साइन है उन दोनों में से क्या कॉमन ले लो? माइनस कॉमन ले लो। और जब माइनस कॉमन ले लोगे तो यहाँ पर ये कितना बच जाएगा? ये बचेगा फोर एक्स। वन के टेबल में फोर फोर बार आता है, इसका माइनस बाहर आ गया तो ये प्लस का हो गया। फिर वन के टेबल में वन कितनी बार आता है? वन बार। यहाँ पर ये जो प्लस था इसमें से माइनस कॉमन ले लिया तो माइनस बचेगा। माइनस कॉमन आने पर भी दोनों के साइन चेंज होते हैं, और माइनस जब अंदर जाता है तो भी दोनों के साइन क्या होते हैं? चेंज होते हैं। ये चीज याद रखना। जब आप माइनस वन की से मल्टीप्लाई करोगे माइनस फोर एक्स बन जाएगा दोबारा, और माइनस माइनस प्लस होकर वन बन जाए वन बन जाएगा दोबारा, ठीक है। तो माइनस कॉमन लेने पर साइन चेंज होकर करे क्यों है? ताकि ये दोनों ब्रैकेट्स कैसे आ जाए? सेम। तो ये दोनों ब्रैकेट सेम आ गए तो फोर एक्स माइनस वन बस एक बार लिखेंगे, ये जो ब्रैकेट सेम है। यहाँ से क्या बचा? फोर एक्स, और यहाँ से क्या बचा? माइनस वन, और इक्वल टू में जीरो। इसको एक बार जीरो के इक्वल रखते हैं तो when four x minus one equal to zero, तो फोर एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा? वन, एक्स की वैल्यू हो जाएगी वन अपॉन फोर। ऐसे ही इस वाले को रखते हैं तो यहाँ से भी four x minus one equal to zero, तो four x equal to one और x equal to one upon four, दोनों सेम ही आए तो therefore the roots of roots of two x square minus x plus one upon eight are कौन कौन से? One upon four and one upon four, ठीक है। ये हो गया आपका फोर्थ वाला पार्ट। फिफ्थ पार्ट और करते हैं इसका। तो फिफ्थ पार्ट हमें दिया है hundred x square minus twenty x plus one. तो सबसे पहले ये जो ट्वेंटी है इसकी जगह पर आप ब्रैकेट बना लो, ब्रैकेट हमने ऐसे बना दिया और एक्स लिख दिया यहाँ पर, और फिर प्लस वन और इक्वल टू में जीरो। अब आपको क्या करना होता है, जो कांस्टेंट है और जो एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट है इन दोनों की कर लेते हैं मल्टीप्लाई। तो आपको प्रोडक्ट करना है किस किस का, हंड्रेड का और वन का। तो हम यहाँ पर प्रोडक्ट कर लिए हंड्रेड इंटू वन जो कि कितना आ गया हंड्रेड। उसके बाद आपको यहाँ पर जो मिडिल वाली टर्म है वो है ट्वेंटी। ठीक है, अब ट्वेंटी कैसे लाना है आपको? यहाँ पर कांस्टेंट के आगे का साइन देखो, वो क्या है? प्लस। तो आपको प्लस करके लाना है ट्वेंटी। अब आपको क्या करना है? हंड्रेड के करने हैं फैक्टर। तो हंड्रेड के फैक्टर्स क्या क्या हो सकते हैं? देखो, हंड्रेड या तो आ सकता है टेन टेन या वन हंड्रेड होते हैं, और हंड्रेड ट्वेंटी फाइव जा भी होते हैं। बहुत सारे नंबर बैठ जाएंगे ऐसे। जैसे हंड्रेड को हम कर सकते हैं और वन के टेबल में हंड्रेड। तो आपको प्लस करके ट्वेंटी लाना है, तो वो किस किस से बैठ जाएगा? टेन टेन जैसे। तो आप लिख सकते हो टेन प्लस टेन ट्वेंटी होते हैं, और दोनों की मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो हंड्रेड भी आएगा। ठीक है, तो हम क्या काम करते हैं, यहाँ पर लिख देते हैं टेन प्लस टेन। ठीक है, या फिर आप ऐसे भी कर सकते थे, यहाँ पर फैक्टराइजेशन करते टू के टेबल में कितनी बार? फिफ्टी बार, टू के टेबल में ट्वेंटी फाइव बार, फिर फाइव के टेबल में फाइव बार, और फिर फाइव के टेबल में वन बार। इन दोनों टू और फाइव को मिलाकर टेन, इन दोनों टू और फाइव को मिलाकर टेन, तो टेन प्लस टेन, तो ये हो गया hundred x square minus ten की एक्स में करेंगे तो टेन एक्स, फिर माइनस प्लस माइनस टेन की एक्स में करेंगे तो टेन एक्स, फिर प्लस वन इक्वल टू में जीरो। शुरुआत के दोनों में से क्या चीज कॉमन आ रही है? हंड्रेड और टेन दोनों ही टेन के टेबल में आते हैं। फिर यहाँ पर बचा एक्स, उसको भी कॉमन ले लेते हैं। टेन के टेबल में हंड्रेड कितनी बार आता है? टेन बार। एक्स कॉमन ले लिया आपने, एक एक्स बचेगा। टेन एक्स पूरा का पूरा कॉमन आ गया, तो यहाँ पर आप क्या लिखोगे? माइनस का वन, ये माइनस, और जब पूरा ही कॉमन आ जाता है तो वन, या फिर आप इसे सोच लो कि टेन के टेबल में टेन वन बार। अब इन दोनों में से टेन और वन में से क्या चीज कॉमन आएगी? वन, क्योंकि दोनों ही वन के टेबल में आ सकते हैं और तो कुछ कॉमन है नहीं। अब यहाँ पर देखो, आपको जो टेन एक्स बनाना है वो प्लस का बनाना है और वन माइनस का। यहाँ पर ऐसे नंबर आपको लिखने हैं, तो आपको इन दोनों के साइन क्या करने पड़ेंगे? चेंज, क्योंकि यहाँ पर ये माइनस का है प्लस का। तो आप क्या काम करो, माइनस कॉमन ले लो इनमें से, तो ये वाला टेन एक्स कैसा हो जाएगा? प्लस का, और ये वन कैसा हो जाएगा? माइनस का। वन कॉमन लेने पर वही नंबर आ जाता है, कोई फर्क नहीं पड़ता। वन के टेबल में टेन, टेन बार, फिर वन के टेबल में वन, वन बार, और इक्वल टू में जीरो। एक बार टेन एक्स माइनस वन को लिख लेते हैं जो कॉमन आ गया एक बार। उसके बाद यहाँ से क्या बचेगा? यहाँ से बचेगा टेन एक्स, ये तो कॉमन आ गया। यहाँ से क्या बचेगा? माइनस वन, ये कॉमन आ चुका है, और इक्वल टू में जीरो। अब दोनों में से दोनों को जो प्रोडक्ट है वो जीरो है, तो इसका मतलब इसको भी जीरो के इक्वल रख लो, इसको भी। तो दोनों में से पहले वाले को हम रखते हैं ten x minus one equal to zero, तो ये माइनस का वन इधर आकर प्लस का वन, एक्स की वैल्यू आ गई वन अपॉन टेन। दूसरे की भी यही आएगी, चलो उसे भी निकाल लेते हैं। तो ten x minus one equal to zero, तो टेन एक्स माइनस का वन इधर आकर हो गया प्लस का वन, एक्स की वैल्यू आ गई वन अपॉन टेन। ठीक है, तो ये यहाँ पर भी हमारे पास दोनों की दोनों जो वैल्यूज हैं वो कैसी आई हैं? सेम। तो यहाँ पर आप लिख सकते हो therefore the roots of the equation, जो कि क्या थी, hundred x square minus twenty x plus one equal to zero, ये इधर का रफ का है, आर कौन कौन से हैं? One upon ten and one upon ten, ठीक है। और ऐसे अगर आप डायरेक्ट टेबल से पहचान कर लेते हो तो बहुत अच्छी बात है, वरना ऐसे फैक्टराइजेशन करके देख लिया करो। वरना आपको क्या करना पड़ेगा, पहले वन के टेबल में कितनी बार आता है, टू के टेबल में कितनी बार आता है, फिर आपको थोड़ा सा लंबा सोचना पड़ेगा। जैसे टू के टेबल में आता है फिफ्टी बार, दोनों को प्लस करके ट्वेंटी नहीं आएगा, तो आप जो देखोगे ट्वेंटी किस में आएगा, इसी में ही आएगा। तो जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करोगे आप डायरेक्ट भी पहचान करके बता सकते हो, लेकिन मैंने तो समझाया इसलिए इसमें थोड़ा सा पूरा डिटेल में यहाँ पर मैंने बता दिया है। ये हो गया फर्स्ट क्वेश्चन। अब हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे इसके नेक्स्ट पार्ट। अगर इसमें भी कोई डाउट हो तो कमेंट करके पूछ लेना।